मैं देश के प्रत्येक किसान को ये विश्वास दिलाता हूं कि पहले जैसे MSP दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी। MSP न बंद होगी न समाप्त होगी। साथियों, अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूं वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे। पिछली सरकार के समय गेहूं पर MSP थी 1400 रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार प्रति क्विंटल गेहूं पर 1975 रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी 1310 रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार प्रति क्विंटल धान पर करीब 1870 रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार में ज्वार पर MSP की MSP थी 1520 रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार ज्वार पर प्रति क्विंटल 2640 रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी 1950 रुपये। हमारी सरकार प्रति क्विंटल मसूर दाल पर इक्यावन सौ रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी इकतीस सौ रुपये। हमारी सरकार अब चने पर प्रति क्विंटल इक्यावन सौ रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय तूर दाल पर MSP थी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार तूर दाल पर प्रति क्विंटल छह हजार रुपये MSP दे रही है। पिछली सरकार के समय मूंग दाल पर MSP थी पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। हमारी सरकार मूंग दाल पर करीब बहत्तर सौ रुपये सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपये MSP दे रही है। साथियों, ये इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार MSP समय समय पर बढ़ाने को कितनी तवज्जो देती है, कितनी गंभीरता दे देती है। MSP बढ़ाने के साथ ही सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि ज्यादा से ज्यादा अनाज की खरीदारी MSP पर की जाए। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में किसानों से लगभग 1700 लाख मैट्रिक टन धान खरीदा था। ये आंकड़े याद रखना। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में तीन हजार लाख मैट्रिक टन धान किसानों से MSP में खरीदा, करीब करीब डबल। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में करीब पौने चार लाख मैट्रिक टन तिलहन खरीदा था। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में छप्पन लाख मैट्रिक टन से ज्यादा MSP पर खरीदा है। अब सोचिए, कहां पौने चार लाख और कहां छप्पन लाख। यानी हमारी सरकार ने न सिर्फ MSP में वृद्धि की, बल्कि ज्यादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को MSP पर खरीदा है। इसका सबसे बड़ा लाभ यह हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं ज्यादा पैसा पहुंचा है।